सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Pariksha Job को और साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Welcome to Pariksha Job. देखिए, अब कोई भी परीक्षा में करंट अफेयर्स का रोल बहुत ज़्यादा रहने लगा है। अब हर एक परीक्षा में करंट अफेयर्स 50 से 20 परसेंट रहने लगा है और यह दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। तो यह पोर्शन को छोड़ना एक मूर्खता ही होगा। तो मैं आज मैं मई मई के फर्स्ट वीक का करंट अफेयर्स लेके आया हूँ। इसमें जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे उसे आज मैं डिस्कस करूँगा और हर क्वेश्चन से रिलेटेड उसके स्टेटिक पोर्शन को भी बता दूँगा ताकि आपका स्टेटिक का पोर्शन भी ठीक हो जाए। तो पूरा वीडियो को ध्यान से देखिएगा। और इसी तरह मैं सेकेंड मई और थर्ड मई और फोर्थ मई, ये सब जितने होंगे, जितने वीक का सेकेंड थर्ड फोर्थ मई के वीक का मैं करंट अफेयर्स लेके आऊँगा। अगर आपको इस वीडियो का PDF चाहिए तो आप मेरे Telegram channel को ज्वाइन करके ले ले सकते हैं, जिसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। ये रहा आज का पहला प्रश्न। कतर में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? दीपक मित्तल। दीपक मित्तल को कतर में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। अब देखिए, यहाँ बात आई है राजदूत की। राजदूत किसे कहते हैं? राजदूत उसे हम कहते हैं जो किसी देश में भारत का प्रतिनिधित्व कर रहा है, उसे हम राजदूत कहते हैं। अब देखिए, यहाँ कभी-कभी कभी देखते होंगे, कभी उच्चायुक्त को, उच्चायुक्त भी आपको देखने को मिलता है। तो उच्चायुक्त क्या है? देखिए, उच्चायुक्त वो है जो भा जो उस देश में जो राष्ट्रमंडल देश का सदस्य हो, अगर जहाँ उसी देश में भारत का प्रतिनिधित्व कोई कर रहा है तो हम उसे उच्चायुक्त कहेंगे। अब राष्ट्रमंडल देश क्या है? राष्ट्रमंडल देश देखिए वो है जो कभी न कभी ब्रिटिश का गुलाम रहा हो या अधीन रहा हो, उसे हम राष्ट्रमंडल देश कहते हैं। अब समझ गए। अब देखिए, बात यही है कि राष्ट्रमंडल देश में प्रतिनिधित्व करने वाले भारतीयों को हम उच्चायुक्त बोलेंगे और जहां पर राष्ट्रमंडल देश का सदस्य ना हो उसे हम राजदूत बोलेंगे। चलिए, ये क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ बात आई है कतर की। कतर की राजधानी है दोहा और इसकी मुद्रा है रियाल। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। लोक उद्यम चयन बोर्ड का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? राजीव कुमार। राजीव कुमार को लोक उद्यम चयन बोर्ड PESB का नया अध्यक्ष बनाया गया है। अब देखिए, यहाँ बात आई है PESB का, public enterprise selection board, public enterprise selection board, इसका फुल फॉर्म हो गया। अब ये जो राजीव कुमार है ये कपिल देव त्रिपाठी का स्थान लेंगे और ये जो कपिल देव त्रिपाठी जो, जो हैं अब ये राष्ट्रपति के सचिव बन गए हैं। ठीक है, लोक उद्यम चयन बोर्ड का अब जो अध्यक्ष बन गए हैं राजीव कुमार और कपिल देव का ये स्थान लेंगे और ये कपिल देव जो हैं ये राष्ट्रपति के सचिव बन गए हैं। अब चलिए, अब अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस के अंतरिम एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? नीरज व्यास। नीरज व्यास को Punjab national bank housing finance के अंतरिम सी एमडी और सीईओ के नियुक्त किया गया है नीरज व्यास को, सीईओ चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यूएन में भारत के अस्थायी प्रतिनिधित्व के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? T S Tirumurti. T S Tirumurti को यूएन में भारत का अस्थायी प्रतिनिधित्व नियुक्त किया गया है। अब देखिए यहाँ पे बात आई है यूएन की, यूएन की तो इसका फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशन। पहले हम देख लेते हैं ये टी एस त्रिमूर्ति जो है ये किसका स्थान लेंगे? ये अकबरुद्दीन का स्थान लेंगे। अभी जो है अकबरुद्दीन है, इसी का स्थान लेंगे टी एस त्रिमूर्ति। अब यहाँ बात आई है यूएन की, तो मैंने बता दिया इसका फुल फॉर्म यूनाइटेड नेशन। इसका स्थापना हुआ था 24 अक्टूबर 1945 को। 24 अक्टूबर 1945 को स्थापना स्थापना हुआ था। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है और इसका जो अभी वर्तमान में सेक्रेटरी जनरल जो है वो है एंटोनियो गुटेरस। एंटोनियो गुटेरस जो पुर्तगाल से हैं। चलिए अब अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। किस राज्य ने जीवन अमृत योजना शुरू की है? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की राज्य ने जीवन अमृत योजना शुरू करी है। अब देखिए इसमें होगा क्या, इसमें जो होगा इम्यून सिस्टम को बढ़ाने के लिए त्रिकुटा चूर्ण को फ्री में बांटा जाएगा। अब ये इम्यून सिस्टम है, प्रतिरक्षा जो तंत्र जो है उसको बढ़ाने के लिए त्रिकुटा चूर्ण का आपको वो फ्री में बांटा जाएगा। ये त्रिकुटा चूर्ण हो गया, ठीक है। चलिए अब इसी अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस कब मनाया गया? एक मई। एक मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस मनाया गया। यह जो है भारत में पहली बार 1923 में मनाया गया था। ये किसके द्वारा बनाया गया था? Labour Kisan party of Hindustan. Labour Kisan party of Hindustan के द्वारा पहली बार 1923 में अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस मनाया गया था भारत में। अब देखिए यहाँ बात आई है लेबर किसान पार्टी ऑफ हिंदुस्तान का, इसका स्थापना जो हुआ था 1923 में ही स्थापना हुआ था। अब यहाँ बात आई आई एल ओ की, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का, इसका स्थापना 1919 में, हेडक्वार्टर इसका जनेवा स्विट्जरलैंड में है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। गूगल पे इंडिया की नई सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? शिखा शर्मा। शिखा शर्मा को गूगल पे इंडिया की नई सलाहकार नियुक्त किया गया है। अब चलिए अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय मूल की लड़की ने मंगल ग्रह के पहले हेलीकॉप्टर का नाम रखा है? वनिजा रूपानी। वनिजा रूपानी जो है, वनिजा रूपानी ने ही नासा का जो मंगल ग्रह जो सैटेलाइट भेजे भेजेगा उसी का ये नाम रखी है। वनिजा रूपानी ने नाम रखी है मंगल ग्रह में जो नासा भेजेगा। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की, किस राज्य ने नेबरहुड क्लासेज शुरू की है? त्रिपुरा। त्रिपुरा राज्य की सरकार ने नेबरहुड क्लासेज को शुरू करी है। अब देखिए इसमें होगा क्या नेबरहुड क्लासेस में, इसमें जो होगा हर एक टीचर, जो जो टीचर हैं अपने घर में या अपने आसपास में सोशल डिस्टेंसिंग को पालन करते हुए पाँच बच्चे को पढ़ाना होगा। ठीक है, इसी में नेबरहुड क्लासेज का ये त्रिपुरा राज्य ने शुरू किया है। अब यहाँ बात आई है त्रिपुरा की, यहाँ के सीएम है विप्लव कुमार देव और गवर्नर है रमेश बैस। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, एक खरजी पूजा जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में बार बार पूछा है, खरजी पूजा जो है ये त्रिपुरा में ही मनाया जाता है फेस्टिवल। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसे जापान के ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन से सम्मानित किया गया है? थंग जाम धवाली सिंह। थंगजाम धवाली सिंह को ये ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन से सम्मानित किया गया है। ये जापान का एक सम्मानित पुरस्कार है। और ये जो है थंग, थंगजाम धवाली सिंह ये मणिपुर से हैं। ठीक है, इसे देखिए, ये जो है ये इन इसे क्यों दिया गया? इसे दोनों देशों के बीच अच्छे संबंध बनाने के लिए इसे दिया गया, थंगजाम धवाली सिंह को, ये मणिपुर के हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब मनरेगा के तहत सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला राज्य कौन सा बन गया है? छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ जो है मनरेगा के तहत सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला बन गया है। अब देखिए यहाँ बात आती है, ये पूरे देश में इसके तहत जितने रोजगार दी जाती है उसका चौबीस परसेंट, ट्वेंटी फोर परसेंट जो है अकेले छत्तीस पर छत्तीसगढ़ दे रहा है। अब सेकेंड नंबर की बात करें, सेकेंड नंबर सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला राजस्थान है, थर्ड नंबर पर यूपी, यूपी है। अब देखिए यहाँ बात आई है मनरेगा की। मनरेगा का फुल फॉर्म होता है Mahatma Gandhi national rural employment. ये एक्ट 2005, 2005 के एक्ट के तहत लाया गया है, Mahatma Gandhi national rural employment. इसमें जो होता है कि ग्रामीण क्षेत्र में 100 दिन के 100 दिन का रोजगार दिया जाता है, मतलब एक साल में आपको 100 दिन का रोजगार दिया जाएगा। चलिए ठीक है, अब अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। किसे 2020 के निक्केई एशिया पुरस्कार से चुना गया है? Professor T Pradeep. Professor T Pradeep को 2020 के निक्केई एशिया पुरस्कार के लिए चुना गया है। अब यहाँ बात आई है प्रोफेसर टी प्रदीप जो हैं ये आईआईटी मद्रास, आईआईटी मद्रास के ये प्रोफेसर हैं। इसे क्यों दिया गया? इसे जो है इसने दो पैसा प्रति लीटर, दो पैसा प्रति लीटर अब पानी जो है पीने योग्य स्वच्छ अब ये बना दिया है। मतलब आप आपको दो पैसा प्रति लीटर के हिसाब से अब आपको पानी मिलेगा, वो इतना सस्ता ये ये कर दिए प्रोफेसर टी प्रदीप ने। ये दो, ये जो है यह पुरस्कार एशिया के बेहतर भविष्य बनाने के लिए तीन कैटेगरी में दिया जाता है। तो ठीक है, तीन कैटेगरी में दिया जाता है, तो इसको क्या चीज़ किस, किस कैटेगरी में मिला है? इसको जो मिला है science and technology, science and technology category में इनको मिला है एशिया निक्केई एशिया पुरस्कार। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। ओपन बजट सर्वे 2019 में बजट पारदर्शिता का जवाबदेही के मामले में भारत का रैंक क्या है? तिरपन। तिरपन जो है ओपन बजट सर्वे 2019 में बजट पारदर्शी में भारत का जो स्थान है वह तिरपनवां स्थान है। ये जो अब बात आई है तिरपनवां स्थान, तो टॉप में कौन है? टॉप में जो है न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड जो है टॉप में है। और ये टोटल 117 देश का सर्वे हुआ, टोटल 117 देश में भारत का स्थान तिरपनवां है, इसको ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फेड कप हॉट अवार्ड के लिए नामांकित होने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी कौन बन गई है? सानिया मिर्जा। सानिया मिर्जा जो है फेड कप हॉट अवार्ड के लिए नामांकित होने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बन गई है। अब देखिए यहाँ बात आई है फेड कप। फेड कप जो है ये टेनिस में महिलाओं को दिया जाने वाला ये अवार्ड है। अब यहाँ बात करें अगर जहाँ पुरुष की, तो पुरुष की है डेविस कप। डे, डेविस कप जो है ये पुरुष में दी जाने वाली अवार्ड है। चलिए अब अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के काले चावल ने जीआई टैग प्राप्त किया है? मणिपुर। मणिपुर की राज्य जो है कि काले चावल को जो जीआई टैग मिला है, मणिपुर के को जीआई टैग मिला है। अब एक थोड़ा इधर भी ध्यान रखिएगा, एक गोरखपुर टोरा कोटा, कोटा जो है उसको भी जीआई टैग मिला है। फिर तमिलनाडु को कदा कदलाई मिट्टी जो एक मिठाई है उसको भी ये जीआई टैग मिला है। अब फिर है कश्मीरी केसर जो सबसे ऊंचाई पर उगाई जाती है, ये लगभग 1600 मीटर की ऊंचाई पर उगाई जाती है, उसको भी जीआई टैग मिला है। अब देखिए यहाँ बात आई है जीआई टैग की, इसका फुल फॉर्म है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन। और पहली बार जो जीआई टैग मिला था वो दार्जिलिंग चाय को, दार्जिलिंग चाय को पहली बार जीआई टैग मिला था। ये कब मिला था? 2004 से 2005 में मिला था, ठीक है, 2004 से 2005 में। अब थोड़ा सा जीआई टैग के बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं। ये जीआई टैग जो है, जो किसी को, किसी को अगर जहाँ टैग मिले यो ये तो यह 10 साल के लिए ये वैध रहता है। उसके, उसके बाद आपको 10 साल के बाद फिर इसको आपको रेनुअल कराना होगा। तो चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड ट्यूना डे कब मनाया गया? वर्ल्ड ट्यूना डे जो है 2 मई को, 2 मई को वर्ल्ड ट्यूना डे मनाया गया। ये अब ये ट्यूना क्या है? ये ट्यूना जो है एक मछली है, पहली बार 2017 में मनाया गया था, ठीक है, ये मछली है, पहली बार 2017 में मनाया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य की सरकार ने अंबारे आंगनबाड़ी नामक अनूठी पहल को शुरू की है? गुजरात। गुजरात राज्य की सरकार ने अंबाले आंगनबाड़ी नामक अनूठी को पहल को शुरुआत करी है। अब देखिए इसमें जो है, इसमें क्या होगा, इसमें लॉकडाउन के कारण तीन से छः साल के बच्चे, गर्भवती महिला और बच्चियों तक पोष पौष्टिक भोजन पहुंचाई जाएगी। ठीक है, गर्भवती महिला, बच्ची और बच्चियों तक की तक पौष्टिक भोजन पहुंचाई जाएगी। ये गुजरात सरकार ने पहल को शुरू करी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, किस देश ने नौसेना दुनिया के सबसे बड़ी समुद्र अभ्यास रिम ऑफ द पैसिफिक की मेजबानी करेगा? अमेरिका। अमेरिका जो है दुनिया का सबसे बड़ा जो होगा अभी नौसेना अभ्यास आ, कौन, रिम्स ऑफ द पैसिफिक की मेजबानी करेगा अमेरिका। और ये जो है रिम्स ऑफ पैसिफिक की मेजबानी, ये जो है ये अभी सत्ताईसवां संस्करण है। ये जो होगा सत्रह से इकतीस अगस्त के बीच में किया जाएगा और यह हर एक साल, हर एक साल नहीं, ये हर दो साल में होती है। ठीक है, ये जो अभ्यास हर दो साल में होती है और ये इस बार यह हवाई द्वीप पर, हवाई द्वीप पर ये होगी। अब देखिए इसका थीम, थीम इंपॉर्टेंट है। इसका थीम जो है कैपेबल एडेप्टिव और पार्टनर्स, कैपेबल एडेप्टिव पार्टनर्स। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सभी नागरिकों को मुफ्त स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र जो है सभी नागरिकों को मुफ्त स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने वाला पहला राज्य बन गया है। अब यहाँ बात आई है महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र का सीएम जो है उद्धव ठाकरे और यहाँ गवर्नर जो है भगत सिंह कोश्यारी। भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के गवर्नर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में जारी क्रिसिल की रिपोर्ट के अनुसार कुल स्थापित अक्षय क्षमता के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? कर्नाटक। कर्नाटक जो है क्रिसिल की रिपोर्ट के अनुसार कुल स्थापित अक्षय क्षमता में पहला स्थान पर है। तो पहला स्थान पर है, तो दूसरा कौन है? दूसरा तमिलनाडु है और थर्ड में गुजरात है। चलिए ठीक। देखिए इसी तरह के अप्रैल मंथ का भी करंट अफेयर्स को मैं बहुत अच्छा तरह से समझाया हूँ। उसे अगर आप अभी तक नहीं देखे हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद उसे भी लास्ट में देख लीजिएगा, जिसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। और और हाँ, अगर पहली बार आप, आप हमारे चैनल को देख रहे हैं तो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, ताकि मैं इसी तरह के वीडियो लाता ही रहता हूँ जिसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सयाजी राम गायकवाड़ा थर्ड बड़ोदरा के महाराज नामक पुस्तक के लेखक कौन है? उमा बाला सुब्रमण्यम। उमा बाला सुब्रमण्यम जो है सयाजी राम गायकवाड़ा थर्ड बड़ौदा के महाराज के नामक से पुस्तक को लिखा है। अब चलिए अगला देखते हैं।
किसने professor B B Lal Indian reserve नाम की ई बुक को का विमोचन किया है? प्रहलाद सिंह पटेल। प्रहलाद सिंह पटेल ने professor B B Lal Indian reserve नामक की बुक का विमोचन किया है। अब ये देखिए, ये, ये जो है प्रहलाद सिंह पटेल कौन है? ये जो है अभी हमारे वर्तमान में केंद्रीय संस्कृति मंत्री है, केंद्रीय संस्कृति मंत्री है प्रहलाद सिंह पटेल। यह जो है, यह बुक महान पुरातात्विक बी बी लाल के एक सौवीं वर्षगांठ पर यह लॉन्च की गई है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में किस देश की टीम पहली बार टॉप पे रही है? ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया जो है, ऑस्ट्रेलिया जो है आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में देश की पहली बार यह टॉप पर रही, रही है। और देखिए जहाँ पर पहली शब्द जुड़ जाती है वह क्वेश्चन अप, अपने में ही मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाती है। अब देखिए यहाँ बात आई है ऑस्ट्रेलिया की, तो सेकंड नंबर पर न्यूजीलैंड है और थर्ड नंबर पर भारत। ये, ये तो और इम्पोर्टेंट है क्योंकि थर्ड नंबर पर भारत है। ये, ये पूछ भी सकता है कि आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में भारत कितने नंबर पर है, तो थर्ड नंबर पर है। अब देखिए यहाँ बात आई है आईसीसी की। आईसीसी का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। इसका जो स्थापना हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर में, सॉरी ये उन्नीस सौ उनहत्तर नहीं होगा, यहाँ पे आप सही करेक्ट कर लीजिएगा, ये उन्नीस सौ, उन्नीस सौ नौ में, उन्नीस सौ नौ में इसका आईसीसी का स्थापना हुआ था और इसका हेड क्वार्टर दुबई में है। और इसको वर्तमान में जो सीईओ, सीईओ जो है मनु साहनी, मनु साहनी जो सीईओ हैं। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के सचिव का पदभार किसने संभाला है? गिरिधर अरमाने। गिरिधर अरमाने जो है परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के सचिव का पदभार संभाला है। अब देखिए यहाँ बात आई है परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय, तो इसका भी मंत्री कौन है? नितिन गडकरी। नितिन गडकरी जो है ये अभी परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के के मंत्री है। इसका जो निर्वाचन क्षेत्र है नागपुर, नागपुर जो है इनका निर्वाचन क्षेत्र है। और इसे, और इसके पास जो है नितिन गडकरी के पास एमएसएमई मंत्रालय भी है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। वर्ल्ड प्रेस इंडिपेंडेंस डे ये कब मनाया गया? अभी हाल ही में तीन मई को। तीन मई को वर्ल्ड प्रेस इंडिपेंडेंस डे मनाया गया, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया गया तीन मई को। इसका थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, थीम देख लीजिए, देख लीजिए, जर्नलिज्म विदाउट फियर और favour, journalism without fear and favour. इसका मतलब है कि पत्रकारिता जो है, जर्नलिस्ट जो है, जो बिना डरे और बिना किसी का पक्ष लिए आप उस, आपको जर्नलिज्म करना है, किसी का आपको पक्ष भी नहीं लेना है, जो है आपको सच्चाई बताना है और आपको डरना भी नहीं है। चलिए अगला देखते हैं।
किसने Shivaji in South Block, Shivaji in South Block the un unwritten history of proud people पुस्तक को लिखा है? ये है गिरीश कुबेर। गिरीश कुबेर जो है Shivaji in South Block the unwritten history of of proud people को लिखा है। अब अगला क्वेश्चन है 2021 का कॉमनवेल्थ यूथ गेम को कब तक के लिए स्थगित कर दिया गया है? 2023, 2023 तक के लिए 2021 में जो होने वाला यूथ गेम को है यह स्थगित कर दिया गया, अब ये 2023 में होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस देश ने कोविड नाइन्टीन के चलते गेंद को चमकाने के लिए लार का इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगा दिया है? ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया जो है कोविड नाइन्टीन के चलते गेंद को चमकाने के लिए लार का, का इस्तेमाल को प्रतिबंध लगा दिया गया है। ये देखिए, डॉक्टर को सलाह लेके कि कोविड नाइन्टीन के जो अभी अभी महामारी फैल रहा है वो ज़्यादा और ना फैले, उसको, उसको रोकने के लिए ये ऑस्ट्रेलिया की सरकार ने ऐसा कदम उठाया है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा देश 2020 के अंत तक आर्कटिक जलवायु की निगरानी के लिए अपना पहला आर्कटिक एम उपग्रह लॉन्च करेगा? रूस। रूस जो है 2020 के अंत तक आर्कटिक जलवायु की निगरानी के लिए अपना पहला आर्कटिक एम उपग्रह, आर्कटिक एम उपग्रह लॉन्च करेगा रूस ने। अब यहाँ बात आई है रूस की। रूस की राजधानी है मॉस्को और यहाँ की मुद्रा है रूबल है। और वहाँ के जो, यहाँ के जो संसद है ड्यूमा, जिस, जिस प्रकार भारत का संसद को हम संसद कहते हैं, उसी प्रकार रूस के जो संसद को हम ड्यूमा कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री शहरी रोजगार गारंटी योजना शुरू करी है? हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की सरकार ने मुख्यमंत्री शहरी रोजगार गारंटी योजना शुरू करी है। अब देखिए इसमें क्या होगा, इसमें जो होगा 120 दिन का रोजगार मिलेगा एक साल में। जिस प्रकार अब मैंने बताया था पीछे में कि मनरेगा के तहत एक साल में आपको एक साल में 100 दिन का रोजगार मिलता है, उसी प्रकार आपको मुख्यमंत्री शहरी रोजगार गारंटी में, और ये जो है ये शहरी का है, मनरेगा क्या था वो ग्रामीण क्षेत्र का था, लेकिन ये जो है शहरी क्षेत्र का है और इसको आपको 120 दिन का रोजगार मिलेगा एक साल में। अब यहाँ बात आई है हिमाचल प्रदेश की। हिमाचल प्रदेश की राजधानी, हिमाचल प्रदेश की दो राजधानी है, एक समर का, समर के जो है राजधानी, समर का राजधानी देख लीजिए थोड़ा सा, समर का राजधानी हो गया आपका शिमला और विंटर का हो गया धर्मशाला। समर का शिमला, विंटर का धर्मशाला। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय विज्ञान दिवस कब मनाया गया? टू मई, दो मई को अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान दिवस मनाया गया। इसका कोई फिक्स्ड डेट नहीं है, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि ये दो मई को हर एक साल मनाया जाएगा। ये जो है ये साल में दो बार मनाया जाता है। ये पहला बसंत ऋतु में, दूसरा शरद ऋतु में। अभी तो बसंत ऋतु में ये हो ही गया दो मई को, अब जो शरद ऋतु में होगा वो छब्बीस सितंबर को ये मनाया जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान दिवस दो मई को। अब है अगला है यूनेस्को Guillermo Cano press freedom award 2020 से किसे किसे मिला है? ये जो है जिनेथ बेदोया लीमा, जिनेथ बेदोया लीमा को जो कोलंबिया की है, इसे ही गि, गि, Guillermo Cano press freedom award से ये मिला है। अब देखिए यहाँ पे ये तो एक ये क्वेश्चन है, एक ये तो और इम्पोर्टेंट हो गया है कि ये जो पूछा जाएगा Guillermo Cano press freedom prize ये किस में दिया जाता है, तो ये पत्रकारिता में दिया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगर आपको इसका PDF लिंक चाहिए तो मैं इसका डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया हूँ, आप जाके इसका आप इसका वीडियो का PDF आप ले सकते हैं। चलिए अगला देखते हैं हम क्वेश्चन है, One nation one ration card के तहत कितने राज्यों और यू यूटी को जोड़ा गया है? इसमें है पांच राज्य, पांच को one nation one ration card के तहत राज्यों और यूटी को जोड़ा गया। इसमें कौन-कौन है? पहला है पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, दादर नगर हवेली व दमन व द्वीप। देखिए यहाँ दादर नगर हवेली व दमन व द्वीप में कंफ्यूज नहीं होइएगा। पहले जो था, पहले जो हमारे केंद्र शासित प्रदेश थे वो कितना था? वो तो सात था, लेकिन जब से धारा 370 जब से हटा है तो, तो ये जो जम्मू कश्मीर को हटा के दो गो यूनियन टेरिटरीज बना दिया गया, एक जम्मू कश्मीर, दूसरा हो गया लद्दाख। तो अब तो सात प्लस दो अब तो हो गया टोटल नौ, लेकिन ये दादर व नगर हवेली को अब दोनों को एक एक में ही मर्ज कर दिया गया, तो अब जो हो गया टोटल आठ। अब जो अगर जब क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत में टोटल अभी कितने यूनियन टेरिटरीज हैं, तो आपको मारना है आठ। चलिए अब अगला तो इसी में देखते हैं, इससे पहले बारह को जोड़ा जा चुका है, अभी जो जोड़ा गया पाँच to one nation one ration card के तहत, इससे पहले बारह जोड़ा जा चुका है। इसको देखिए, इसको ऐसा क्यों किया गया है? इसको आपको इसमें इस इसलिए किया गया है कि आप अगर जहाँ इस स्टेट के हैं, जैसे बाय the way आप बिहार में रहने वाले हैं और आप कुछ काम करने के लिए यूपी चल गए और आपका जो राशन कार्ड जो मिला, आपका जो बना हुआ है वो बिहार से मिला हुआ है, लेकिन आप तो अब यूपी में रह रहे हैं, तो आप, आप, अब आपको वहाँ यूपी में भी आप, आपको राशन मिल जाएगा, लेकिन एक शर्त ये है कि आपका आधार कार्ड उससे लिंक होना चाहिए। चलिए अगला देखते हैं, पाकिस्तान एयरफोर्स के पहले हिंदू पायलट कौन बने हैं? राहुल देव। राहुल देव जो है पाकिस्तान एयरफोर्स के पहले हिंदू पायलट बन गए हैं। मैंने बताया था कि जहां पहला वर्ड जुड़ता है वो क्वेश्चन अपने में मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाता है। अगला है, अफ्रीका स्वाइन फीवर का पहला मामला किस भारतीय राज्य में आया है? असम। असम में जो है अफ्रीकन स्वाइन फीवर का पहला मामला भारत में आया है और यह जो लगभग इसमें 2500 सुअर की मृत्यु हो चुकी है अभी तक में। और देखिए ये भी कहा जा रहा है ये, यह जो अफ्रीकन स्वाइन फीवर जो है ये भी चाइना से ही आया गया है, ठीक है, ये भी चाइना से आया है। अब देखिए यहाँ बात आई असम की, असम की राजधानी है दिसपुर। और यहाँ पे एक चीज़ और देखिएगा, यहाँ जो एक अम्बुबाची मेला है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी पूछा है एग्जाम में, ये असम में ही मनाया जाता है अम्बुबाची मेला।
चलिए अगला है, कितने भारतीय पत्रकारों को 2020 के पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तीन। तीन भारतीय पत्रकारों को पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब देखिए ये तीन कौन कौन है? ये जो तीन है, दादर यासीन, मुख्तार खान और चेन्नई आनंद। दादर यासीन, मुख्तार खान और चेन्नई आनंद को को पुलित्जर पुरस्कार से दिया गया है। इसे जो दिया गया है, क्यों दिया गया है, ये देखिए, जब धारा 370 लगी लग लगी थी तो जम्मू कश्मीर पूरा बंद था, उसी में ये फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी जो किए थे उसी के लिए इसको 2020 का पुलित्जर पुरस्कार मिला गया है, मिला है और इसके और इसे फोटोग्राफी में मिला है। और ये तीनों जम्मू कश्मीर से है। एक चीज़ देखिए, मैंने पुलित्जर पुरस्कार अवार्ड से मैं बहुत अच्छा से एकदम बहुत पूरा डिटेल से शुरू से किसका स्थापना कब हुआ और पहला पहला भारतीय कौन था और अभी कौन है, सबसे ज़्यादा किसको मिला है, स्थापना कब हुआ है, हेड क्वार्टर कहाँ है, मैंने बहुत अच्छा से इसका एक, एक शॉर्ट वीडियो बनाया है जिसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, उसको भी आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय पत्रकार को फ्रीडम ऑफ स्पीच अवार्ड से सम्मानित किया गया है? सिद्धार्थ वरदराजन। सिद्धार्थ वरदराजन को फ्रीडम ऑफ स्पीच अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये जो सिद्धार्थ वरदराजन है द वायर के संस्थापक भी हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, विश्व अस्थमा दिवस कब मनाया गया? पाँच मई को। पाँच मई को विश्व अस्थमा दिवस मनाया गया। और यह जो है ये भी कोई फिक्स डेट नहीं है, लेकिन फिर भी यह मई के फर्स्ट मंगलवार को मनाया जाता है। इसका जो थीम है enough asthma death, enough asthma death इसका थीम है। और थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान दिमाग में रखिएगा। अब है क्वेश्चन है, आईओसी के नए चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? श्रीकांत माधव वैद्य। श्रीकांत माधव वैद्य को आईओसी का इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के नए चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है। अब देखिए ये जो है ये एक जुलाई से अपना कार्य कार्यभार संभालेंगे और ये तीन साल के लिए पद पर बने रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना द्वारा कोविड 19 के दौरान बाहर में फंसे भारतीयों को लाने के लिए कौन सा ऑपरेशन शुरू किया है? समुद्र सेतु। समुद्र सेतु जो है भारतीय नौसेना द्वारा कोविड 19 के दौरान बाहर में फंसे भारतीयों को लाने के लिए ये ऑपरेशन चलाया गया है, समुद्र सेतु। अब देखिए यहाँ बात आई है भारतीय नौसेना की, तो भारतीय नौसेना को जो, जो दिवस मनाया जाता है चार दिसंबर, चार दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस मनाया जाता है। वर्तमान में जो भारतीय नौसेना के नेवल चीफ है करमवीर सिंह, करमवीर सिंह जो है नेवल चीफ है। अब देखिए एक क्वेश्चन आपको यहाँ पे समुद्र सेतु से एक कुछ कुछ मिलता जुलता एक और आता है कि अभी हाल ही में आरोग्य सेतु, आरोग्य, आरोग्य सेतु जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। ये अभी बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा डाउनलोड करने का रिकॉर्ड बना दिया, वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है ये आरोग्य सेतु। ये आरोग्य सेतु क्या है? आरोग्य सेतु जो है ये कोरोना वायरस के बारे में आपको जानकारी देता है। इसमें आपको क्या करना है, नहीं करना है, वो इसी के बारे में आपको जानकारी देता है। अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं।
2020 का young career award in nano science and technology से किसे सम्मानित किया गया है? सौरभ लोढ़ा। सौरभ लोढ़ा को 2020 का young career award in nano science and technology से सम्मानित किया गया है। ये जो है सौरभ लोढ़ा जो है आईआईटी बॉम्बे के प्रोफेसर हैं। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस भारतीय ने नॉर्थ कोरिया के शासक किम जोंग उन को द्वितीय विश्व युद्ध के पदक से सम्मानित किया गया है? रूस। रूस का जो जो शासक है उसी ने नॉर्थ कोरिया के जो अभी जो शासक है किम जोंग उन को द्वितीय विश्व युद्ध पदक से सम्मानित किया है रूस ने। अब देखिए यहाँ बात आई है रूस की। रूस की राजधानी हो गया मॉस्को और इसकी जो मुद्रा है वो रूबल है। अब अगला क्वेश्चन है, आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड में निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तरुण बजाज। तरुण बजाज को आरबीआई के केंद्रीय निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है, तरुण बजाज को। अब यहाँ बात आई है आरबीआई की। आरबीआई का फुल फॉर्म है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना जो हुआ था एक जुलाई एक जुलाई 1935 को, एक जुलाई 1935 को कोलकाता में हुआ था। अगर जहाँ इसका हेडक्वार्टर पूछे तो हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है, ध्यान रखिएगा। इसका स्थापना कोलकाता में हुआ था एक जुलाई 1935 को। अगर जहाँ हेडक्वार्टर पूछे तो हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है। और वर्तमान में जो आरबीआई के गवर्नर जो है शक्तिकांत दास है, आइए 25 नंबर, 25वें नंबर के गवर्नर है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड में निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तरुण बजाज। ये तो मैं बताया, अभी रिपीट हो गया। चलिए अगला है, किस भारतीय सरकार ने निगाह योजना शुरू शुरू की है? हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की राज्य सरकार ने निगाह योजना को शुरू किया है। इसमें देखिए, इसमें क्या होगा, इसमें लोगों को जागरूकता करना है कोविड नाइन्टीन को लेकर, बस वही है निगाह निगाह योजना जो है अभी कोरोना वायरस को जो चल रहा है उसी को जागरूकता को जागरूकता बढ़ाने के लिए ये निगाह योजना शुरू की है। तो यही था आज का लास्ट क्वेश्चन। कैसा लगा यह वीडियो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर कोई डाउट लगा तो नीचे कमेंट में लिखिए। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि जब भी मैं इस, इसी तरह के वीडियो लाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और हाँ, और अपने दोस्तों के साथ में अगर अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए यहीं पर रहने देते हैं आज का सेशन। जय हिंद, जय भारत।